हेलो गाइज वेल्कम बेक टू मैं चैनल कैसे आप सब मजे में हो ना मैं भी मजे में हूँ तो आज मैं आपको बनाना सखाऊंगी डाल मखनी एक एक एसे डेसर जो की हर पंजावी की फेवरोड होती है तो चलिए स्टार्ट करते हैं अगर आपको वेरी वीडियो पसंद आए कि लाएक करें शियर करें कमेंड करें सब्सक्राह किना बुलिगल तो सबसे पहले लेंगे हम ये काली औरत दाल ये एक अप कुली है और कुछ ये राजमा ले ले लिया लाजमा काली ओरट आणके साबस्वार्पबिअ फोर्थ कप दिया है यह एक बाउल काली उर्ड दाल दिया है और एक बन फोर्थ कप राज माली है इन दोनों को हम पहले अच्छे से बॉश कर लेते हैं बॉश करना बहुत जरूर होता है गाइस साधी बढ़ते को भी फंक्शन होता है ना महाँ पर मेन्यू में डाल मखनी जरूर होती है या फिर कोई समझ में नहीं आता क्या ओडर करना है तो हम डाल मखनी ही ओडर करता है इसको देखो अच्छे से बॉश कर लेंगे हएं दो कोई कितना काला पानी निकल रहा न इसका इसलिए हर शब दाल कुम में वाश कर लएते हैं तो एक और बाश कर लेते हैं बाश कर लेंगे अच्छे से अब इसको भी अच्छी से हल्क आता से मिल रहा है अगर आपको मेरी पीडियो पर संदारी हो लाइक करें शेयर करें कमेंड करें सब्सक्राइब करना बिल्कूल आपको इसका भी काला पानी हम निकाल देते हैं इसको मैंने दूसे तीन वाफ वाश कर लिया था अच्छे से उस अच्छा है और देखें प्लेट से तक्केर बताएं नेक्स्ट दे मॉर्णिंग में देख रहे हैं तो देखो किली बड़े हो गया है ना कितने फूल गया है वाव यह दाल का कलर भी ग्रेश हो गया है थोड़ा सा ऐसे हो जाता है फिर इसको हम एक आपानी निकाल देते हैं इसको एक होगा बश्च कर लेते हैं जिना जारा अच्छी से बश्च कर लेंगे न उर्ना जारा टेस्ट अच्छा है गाई और देखने में भी कलर एकदम रेश्टरेंस टार आएगा इसको बश्च करना काफी जरूरी है कि दो आर मैंने पहले बॉश्च कर लिया था अब दो आरम मैं बार में भी बॉश्च कर दो इसका भी हम सारा पानी निकल देंगे कि इसको कि बड़े बड़े होजाते न ओवर नॉट के लिए फिजोकी रखा हुए था मैंने इसको अब बॉइल करने के लिए हम गैस पर रखेंगे एक बहुणी यह देखिए बहुणी लग दिया इसमें यह डाल डाल देते हैं जो मैंने अच्छे वो वाश कर ली थी फिर इसमां मदालेंगे पानी पानी भी डाल दिया चिज़े तो इसमें मदालेंगे नमक त्षी एक एकॉर्डिंग बॉइल करते हमें नमक जरूर डालना चाहिए यह दो चमश वैनि नमक डाल दिया है फिर इसमां मदालेंगे बेकिंग छोड़ा खानेवारा शोड़ा होता है ना बेकिंग छोड़ा डाल दिया है एक चमश का अफिर कम डालेंगे दो्टमबच चीनी हलकी सी मिठास के लिए दो चमन चीन न दाल दिए इन सबको अच्छे से mix कर दिन गे अब यह उद्लेक्स कर दिया अब इसको मैं प्लेट से डख देता है तो एंचा कने आधिए थोड़ी देर बाद दीखेंगे तो यह उपर जंग सा बनना या इसको निकालते जैंगे यह प्रोसेस ज़रूरिये करना अच्छा कलर आता अन्ट र्येडिस सी तो इन्छा कलर आता है रेड़ीर बना रहे हैं पन फिर प्रोसेस अ क्यान बहुत प्राम सब्ढा선 सेमक्ति क्लिट है कि भीच में दाले हैं अको बीच में डाले हैं कि देखायARS नकर पानी कम हो य् लुद्टी के चैनल के माइश स सचाहिक लिए इसलिए पानी सकते हैं तो हमारी दाल भी अच्छे से हो चुकिया है चलो अब हम गैस का फिलिम बन कर देते हैं इसकी तड़के की तियारी करता है कि गैस पर रिखेंगे कड़ाई कड़ाई में हम डालेंगे सबसे पहले लेट घी यह देखो दो बड़ी चमज मैंने घी डाल दिया है प्रेश मम डालेंगे बटर बटर कर टेस्ट काफी अच्छा जाए गाईस इन जोनों कर्चे से गराम हो जाने देंगे अगर आपके बास बटर ना हो तो बटर को आप स्किप कर सकते हैं वनना बटर तो बहुत जरूर होता है मक्नी बनाने के लिए फिर इसमें डालेंगे बारी कटा हुआ अध्रक अध्रक को भी अच्छे से हो जाने देंगे फिर इसके बार हम डालेंगे साथ में कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर तो थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि इसके वार हम डालेंगे टामाटर की प्यूरी यह टामाटर को मैंने पीस ले आ था मिक्सर में डो टोमाटर लेते मैंने बड़े अचे से मिक्स कर देंगे इसको कि टमाटरों को पक्चानने देंगे थोड़ा सो गाइस हम मेरे चैनल बाकी वीडियो भी देखते नहीं आई होप आपको मेरी वीडियो पचानदारी होंगी यह नमक डाल दिया था मैंने बीच में स्वाद के उनसा याद रखें हमने बॉयल करते समय भी नमक डाला था तिस ट बलें यानिकि हमारे ऐखे सी डमाटर ठाट पर चुक्के हैं तोड़ा सा वर प्धालें कि है ौदे गीशार कर गया ना अब हम जूदा ना स्टार्परते इसमें जो हमने बॉयल की थी अ है कि तूरा डालेंगी पानी की सईधोर दालेंगे मैंने इसका पानी नही पहआ है लुपिर दिंगे अगर आपको को इसमें पानी की रिकार्मेंट बेन लगे और लूपर से आप εκार्ण। या रल करें इसमें अच्छह लाका' नहीं कि अशिए अच्छे से बॉइल हो जाने देंगे जितने आजारा खतिएगी न उतना जारा अच्छा स्वार आएगा जाल मकनी का मारे अब अब डाल दिते हूं पर से ट्वड़ा सब बटर एको बटर डाल दिया मैंने अशनने का बटर का वी कफिन टेस्ट यह इस अच्छा दाइविक सुच यह बटर को अच्छे से मल्ट और अच्छिक अच्छाotte फंची नहीं जब यह चोट्छलेज़ ना फिर डालें एम करीम करीम डाल सकते हूं या फिर घर में जो मालाई होती है हर किसी अब मिल जाएगी मिलाई भी डाल सकते हैं यह दो बड़ी चमस मैंने मलाई डाल दिये यह फिक क्रीम बोल सकते हैं ऐसको भी अच्छे से मिकस कड़लेंगे जितना जार बॉयल होगी नो उतना जार तेस्ट आएक़ए अब हम डालते तैं में लिकटाओ रादान्या रादान्या डालने के बाद भी थोड़ा सा और बॉइल कर लेंगे हैं दाल मखनी थोड़ी सी है भीवी होती है खाने में देखो को रिटालने के बाद ले लेती हूं है जह घाक होज़ है किवेश मेरी अब भी कमने स्प्रेटिंग में बता है मेर इसका है जिस खरकी फेड़ियट है या फिर добрorth न की जुट एक कैसे बहुत आ सकती है कैसे आई वह च्यों छलो प्लेटिंग की तियारी कर लिए चया है इदेखिए यह दाल मकनी को इस बड़े से बाव में सर्फ किया जाता है इसमा हम डाल देंगे द्वाराशी प्रीम फिर डाल देंगे हलका स्टूरी अंडर ये दाल मकनी मेरी बन के तैयार हो चुकी है अगर आपको मेरी बीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शियर करें, कमेंट करें सबस्क्राइब नहीं बिलकुल नहीं अगर गाई साथ मेरी चैनल के नहीं हैं तो चैनल को सबस्क्राइब ज़रू कर लें थैंक यू, थैंक यू पर वाचिंग, बाई बाई